नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं आज की पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। युवाओं को बेरोजगारी भत्ता मिलने का रास्ता साफ, नीतीश सरकार ने जारी किए 16 करोड़ रुपए। बिहार में बेरोजगार युवाओं को भत्ता मिलने का रास्ता अब साफ हो गया है। राज्य की नीतीश सरकार ने बानवे हजार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना के तहत सोलह दशमलव एक दो करोड़ रुपए जारी किए हैं। योजना एवं विकास विभाग ने पिछले दिनों चयनित युवाओं के लिए सहायता राशि आवंटित करने पर सहमति प्रदान की थी। दरअसल सूबे के बेरोजगार युवाओं को रोजगार की तलाश में आर्थिक सहायता देने के लिए 2 अक्टूबर 2016 से मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना की शुरुआत की गई। स्वयं सहायता भत्ता योजना में राज्य सरकार 20 से 25 साल के बेरोजगार युवाओं को रोजगार के मौके तलाशने के लिए एक हजार रुपये प्रति महीने की दर से आर्थिक मदद देती है। अब पांचवी तक के शिक्षक बन सकेंगे बीटीसी वाले, बीएड वाले बाहर जाने क्या था पूरा विवाद। रीट लेवल वन में सिलेक्शन को लेकर बीएसटीसी और बीएड अभ्यर्थियों को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में राजस्थान हाई कोर्ट के फैसले को सही ठहराया है। कोर्ट ने कहा कि थर्ड ग्रेड लेवल एक टीचर भर्ती के लिए बीटीसी डिप्लोमा वाले ही योग्य होंगे, बीएड वाले नहीं। इससे लाखों बीएड डिग्री धारक उम्मीदवारों को झटका लगा है। जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस सुधांशु धूलिया की खंडपीठ ने ये आदेश दिया है। दरअसल मुकेश कुमार व अन्य ने राजस्थान कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका पेश की थी। सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान हाई कोर्ट के खिलाफ बीएड डिग्रीधारियों की अपीलें खारिज कर दी। कोर्ट ने कहा कि बीएड डिग्रीधारी केवल एक लेवल एक के लिए अपात्र होंगे। अब आपको बता दें कि ये मामला कब शुरू हुआ। एनसीटीई के साल 2018 में एक नोटिफिकेशन से यह मामला शुरू हुआ। एनसीटीई ने नोटिफिकेशन जारी कर बीएड डिग्री धारकों को भी रीट लेवल प्रथम के लिए योग्य माना था। एनसीटीई ने यह भी कहा था कि अगर बीएड डिग्रीधारी लेवल वन में पास होते हैं तो उन्हें अपनी नियुक्त होने के लिए छह महीने के अंदर एक ब्रिज कोर्स करना होगा। अब इस एनसीटीई के नोटिफिकेशन को लेकर बीएसटीसी वाले ने राजस्थान हाईकोर्ट में चुनौती दी। हाईकोर्ट ने भी बीटीसी डिप्लोमा वालों को लेवल वन के योग्य माना। अब सुप्रीम कोर्ट ने हार्ट हाई कोर्ट के इस फैसले पर मुहर लगा दी है। बिहार बोर्ड ने 21 अगस्त तक इंटरमीडिएट में स्पॉट दाखिला का दिया मौका। इंटर दाखिला में जिन छात्रों ने स्लाइड अप किया लेकिन स्लाइड अप में उनका दाखिला नहीं हो पाया, ऐसे छात्र का स्लाइड अप रद्द कर दिया गया है। ये छात्र भी अब इंटर में स्पॉट नामांकन ले सकते हैं। बिहार बोर्ड ने ऐसे छात्रों को स्पॉट नामांकन लेने का मौका दिया है। इसके साथ ही बोर्ड ने स्पष्ट दाखिले के लिए इकतीस अगस्त तक इक्कीस अगस्त तक बढ़ा दी है। पहले यह 15 अगस्त तक निर्धारित थी। स्पॉट दाखिले के लिए बोर्ड ने O F S Online facilitation system for student portal पर जाकर करना होगा। छात्रों को ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन कॉपी लेकर उन कॉलेज या स्कूल में जाना होगा जहां पर उन्हें स्पॉट दाखिला लेनी है। संबंधित स्कूल और कॉलेज को रिक्तियों की सूची नोटिस बोर्ड पर लगाना होगा। स्कूल और कॉलेज नामांकन के बाद ओएफएसएस पोर्टल पर इसे अपलोड करेंगे। इसके लिए स्कूल और कॉलेज को 22 अगस्त तक का समय दिया गया है। 15 अगस्त को पटना के ये रोड रहेंगे बंद, घर से बाहर निकले निकलने से पहले पढ़ ले ट्रैफिक एडवाइजरी। बिहार की राजधानी पटना में स्वतंत्रता समारोह के मौके पर 15 अगस्त को गांधी मैदान की ओर जाने वाले रोड बंद रहेंगे। सुबह सात बजे से ही इन रास्तों को बंद कर दिया जाएगा, जो समारोह खत्म होने के बाद खुलेंगे। आम लोग वैकल्पिक रास्तों का इस्तेमाल कर मंजिल तक पहुंच सकते हैं। ट्रैफिक पुलिस इस संबंध में एडवाइजरी जारी की है। अगर आप पटना में रहते हैं तो मंगलवार को घर से बाहर निकलने से पहले ये ट्रैफिक एडवाइजरी जरूर पढ़ें। आम लोग अपनी गाड़ियों को फ्रेजर रोड से पटना जंक्शन, डाक बंगला चौराहा से पूरब की ओर भट्टाचार्य रोड, पूर्व मुहानी, फिर नाला रोड की ओर जा सकते हैं। वोल्टास मोड़ से उत्तर और जाने वाले वाहन विद्यापति मार्ग, बुद्धा मार्ग होते हुए पुलिस लाइन चौराहे तक जा सकते हैं। ये रास्ते रहेंगे बंद। फ्रेजर रोड, डाक बंगला चौराहा, गांधी मैदान तक का रास्ता बंद रहेगा। न्यू डाक बंगला रोड से एसपी वर्मा रोड से वाहनों के आवागमन पर रोक रहेगी। कोतवाली टी से पुलिस लाइन तक पूरब की ओर जाने वाली सभी रास्ते बंद रहेंगे। जेपी गंगा पथ पर आयुक्त कार्यालय के सामने से एएन सिन्हा इंस्टीट्यूट और गांधी मैदान की ओर आने वाले फ्लैंक में वाहनों के आने पर रोक रहेगी। एग्जीबिशन रोड से गांधी मैदान की ओर जाने पर रोक रहेगी। आम गाड़ियों को फ्रेजर रोड से डाक बंगला चौक, जेपी गोलंबर होते हुए गांधी मैदान की ओर नहीं जाने दिया जाएगा। पटना हावड़ा वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का किराया, स्टॉपेज और टाइमिंग जाने। पटना और हावड़ा के बीच प्रस्तावित वंदे भारत एक्सप्रेस का शनिवार को दूसरा ट्रायल होगा। इसके बाद इसका किराया भी अंतिम रूप से तय हो जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार पटना से हावड़ा के बीच चेयर कार का किराया चौदह सौ साठ रुपये के आसपास होगा, जबकि एग्जीक्यूटिव क्लास का किराया छब्बीस सौ पचास रुपये होगा। कैटरिंग शुल्क समेत किराया कितना होगा, इसे लेकर अगले एक दो दिनों में अंतिम रूप से निर्णय लिया जाएगा। बिहार में इस ट्रेन का ठहराव चार स्टेशनों पर होगा, जबकि पश्चिम बंगाल में सिर्फ एक स्टेशन पर ही होगा। उद्घाटन की तिथि के लिए जोनल रेलवे केंद्रीय निर्देशों के इंतजार में है। बिहार में आज भी भारी बारिश और वज्रपात की आशंका, इन जिलों में येलो और ऑरेंज अलर्ट। मानसून की सक्रियता से बिहार में पिछले कुछ दिनों से झमाझम बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में उत्तर बिहार के कुछ जगहों पर भारी बारिश की चेतावनी की है। पश्चिम चंपारण समेत चार जिलों में अति भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट तो मुजफ्फरपुर और पूर्णिया समेत पाँच जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी हुआ है। इसके साथ ही उत्तर उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व बिहार सीमांचल में रविवार को वज्रपात यानी ठनका गिरने की भी आशंका है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले 24 घंटे में पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी और सुपौल ज़िले के कुछ इलाकों में अति भारी बारिश हो सकती है। इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए लोगों से सावधान रहने के लिए कहा गया है। वहीं पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, शिवहर, सहरसा एवं पूर्णिया ज़िले में भी कहीं कहीं भारी बारिश की आशंका है। स्वतंत्रता दिवस पर पटना वासियों को मिलने जा रही है तीन बड़ी सौगात। सीएम करेंगे इन परियोजनाओं का उद्घाटन। पटना और आसपास के लोगों को स्वतंत्रता दिवस से पहले दिन बड़ी सौगात मिलने वाली है। ये तीनों परियोजनाओं से यातायात सुगम हो सकेगी। इन परियोजनाओं में जेपी गंगा पथ का गायघाट तक विस्तार, लोहिया पथ चक्र के ऊँचे हिस्से का उद्घाटन एवं हाजीपुर छपरा रोड को जोड़ने वाला सोनपुर के बीच गोविंद चक रेलवे क्रॉसिंग पर बनाए गए आरओबी का उद्घाटन शामिल है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन दिनों परियोजनाओं का स्वतंत्रता दिवस के मौके पर उद्घाटन करेंगे। इन सभी परियोजनाओं के उद्घाटन के बाद राजधानी पटना की यातायात से जुड़ी कई समस्याओं का हल हो सकता है। बिहार पेयजल पर भरना होगा शुल्क, नगर निगम बोर्ड की बैठक में फैसला। पटना नगर निगम पेयजल पर शुल्क वसूलेगा। शुक्रवार को नगर निगम के बोर्ड की बैठक में इस पर चर्चा की गई। निगम की ओर से कहा गया कि नगर विकास व आवास विभाग की ओर से मिले प्रस्ताव के बदले निगम अपने स्तर से प्रस्ताव तैयार करेगा। फ़िलहाल दरें कम करके आगे इसकी वसूली करके करने पर सहमति बनी है। बैठक में पेयजल उपयोग शुल्क नीति 2021 के अनुरूप पेयजल पर शुल्क लगाने के नगर विकास एवं आवास विभाग के प्रस्ताव को निगम बोर्ड ने यह कहते हुए मंजूरी नहीं दी कि इसका स्लैब बहुत भारी है और इससे लोग पर बोझ बढ़ जाएगा। बिहार में अब 18 साल की उम्र में बन सकेंगे क्लर्क, अधिकतर सीटों पर होगी सीधी भर्ती। नगर निकायों में भर्ती के लिए संशोधित नियम को जारी कर दिया गया है। नगर निकायों में अब न्यूनतम 18 वर्ष की आयु में ही निम्न वर्गीय लिपिकों की बहाली हो सकेगी। पहले ऐसा नहीं था। साथ ही अनुकंपा बहाली के लिए भर्ती आयोग के अनुशंसा की भी ज़रूरत नहीं होगी। अनुकंपा उम्मीदवारों की नियुक्ति पर विभाग खुद विचार करेगा। नगर निकायों के लिपिक संवर्ग में खाली पड़े पिचासी प्रतिशत पदों पर सीधी भर्ती होगी। नगर विकास एवं आवास विभाग ने संशोधित बिहार नगर पालिका लिपिकीय संवर्ग नियमावली 2023 में प्रावधान है।
अब फेक न्यूज फैलाने वाले की खैर नहीं, नए कानून से कसी जाएगी नकेल। अब फेक न्यूज फैलाने वालों की खैर नहीं है। हाल ही में लोकसभा में पेश नए विधेयक की वजह फर्जी खबरें फैलाने वालों के लिए कड़े प्रावधान तय किए गए हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार को लोकसभा में भारतीय न्याय संहिता विधेयक 2023 पेश किया। प्रस्तावित विधेयक को समीक्षा के लिए अस्थायी समिति को भेजा गया है। विधेयक की धारा एक सौ पंचानवे के तहत एक प्रावधान है जो भारत की संप्रभुता और सुरक्षा को खतरे में डालने वाली फर्जी खबर या भ्रामक जानकारी फैलाने वाले से संबंधित है। ऐसा करना वालों को तीन साल तक की सजा हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद बिहार में शिक्षक बहाली परीक्षा पर मंडराया संकट। बिहार में एक दशमलव सात जीरो लाख शिक्षकों के पदों पर बहाली परीक्षा होने वाली थी, जिसमें कक्षा एक से पाँच के लिए लगभग सात दशमलव चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। इसमें बीएड डिग्री वाले अभ्यर्थियों की संख्या लगभग पाँच लाख के करीब करीब है। दरअसल राजस्थान में बीएड वर्सेज डीएलएड का केस चल रहा था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने फैसले में हाई कोर्ट के फैसले को मंजूरी देते हुए कहा कि कक्षा एक से पाँच के लिए वही अभ्यर्थी शिक्षक बनेंगे जो डीएलएड किए होंगे। बीएड की डिग्री मान्य नहीं होगी। बिहार में शिक्षक बहाली परीक्षा में अब संकट मंडरा गया। ये परीक्षा स्थगित भी हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट का आज का वर्डिक्ट कहना कहता है कि कक्षा एक से पाँच का शिक्षक बनने के लिए बीएड डिग्री वाले योग्य नहीं होंगे, डीएलएड डिग्री वाले ही योग्य होंगे। बिहार में एक दशमलव सात जीरो लाख शिक्षकों की भर्ती को लेकर बहाली परीक्षा में दो सप्ताह का लगभग समय बचा है। ऐसे में इस बहाली पर संकट मंडरा गया है। चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने यह वर्डिक्ट दिया है, जो ऐसे में यह पूरे देश के लिए लागू होता है। पीएम मोदी की बिहार को बड़ी सौगात, तीन रेलवे स्टेशनों पर अब होगा बेहद खास काम, देश भर के यात्रियों को मिलेगी सुविधा। बिहार के तीन रेलवे स्टेशनों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की विशेष योजना का लाभ मिलने जा रहा है। इसमें रेल मंत्रालय द्वारा रेलवे स्टेशनों पर प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र स्थापित करने की पहल शामिल है। इसका उद्देश्य यहां आने वाले यात्रियों को किफायती दाम पर गुणवत्तापूर्ण दवाइयां और जन औषधि उत्पाद उपलब्ध कराना है। इसके साथ ही इससे रोजगार के अवसर पैदा होंगे। इस योजना के तहत पहले चरण के देश के 50 रेलवे स्टेशनों पर इसकी शुरुआत की जाएगी। इसमें बिहार के तीन स्टेशन पटना, दरभंगा और कटिहार शामिल है। बिहार में बारिश ने पिछले चौवन सालों का रिकॉर्ड तोड़ा। 24 घंटों में दो सौ उनतीस दशमलव पाँच एम एम हुई वर्षा, झील बना समस्तीपुर। बिहार के समस्तीपुर और आसपास के इलाकों में पिछले 24 घंटों से लगातार बारिश हो रही है। बारिश ने पिछले चौवन सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इन 24 घंटों में दो तीस दशमलव पाँच एम एम बारिश हुई। इतनी बारिश इस तारीख को अगस्त महीने चौवन सालों से नहीं हुई थी। मानसून में यह पहली बार हुआ है। लगातार बारिश होने से समस्तीपुर शहर झील जैसा बन गया है। शहर की लगभग सभी सड़कों पर एक से दो फुट तक तक पानी भरा हुआ है, जिससे लोगों की परेशानी बढ़ गई है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय के मौसम विभागाध्यक्ष डॉक्टर अब्दुल सत्तार ने बताया कि पिछले चौवन सालों में मानसून के दौरान अगस्त महीने की इस तारीख को 24 घंटों में दो सौ उनतीस एमएम बारिश नहीं हुई थी। उन्होंने कहा कि जून से सितंबर तक देखा जाए तो 2007 से दो सौ अड़तालीस दशमलव पाँच एम एम बारिश हुई थी। एक दिन में दो सौ उनतीस दशमलव पाँच एम एम बारिश का नया कीर्तिमान है।